आज भी जब मैं उस दिन को याद करता हूँ तुम्हें रिलू का पुठती है समझनी आथा कि जो भी मैंने देखा क्या वो सच था या फिर कोई भ्रह्म क्या आप भूत प्रेत प्रविश्वास रखते हैं अगर दस साल पहले यही सवाल आप मुझस्व करते तो मेरा जवाब ना होता मगर उस रात मैं अपने एक दोस्त की शादी को अटेंट करने गाउं जा रहा था बस कंड़क्टर को जब मैंने गाउं का नाम बताया वो तो लाग चौंक सा गया और मेरी तरफ अजीव नजरों से देखना लगा उसने मुझसे कहा कि ये गाड़ी उस रास्ते नह लगबग रात के दस बजे गाड़ी उस स्टॉप पर पहुची और मैं बस से उतरने लगा लेकिन तब ही बस कंड़क्टर ने मुझे रोगा वो मुझे वहाँ पर ना उतरने की विनिती करने लगा उसके कही अनुसार वो रास्ता बड़ा ही निर्जन था लेकिन पहले ही मुझे बहुत देर हो चुकी थी इसलिए कंड़क्टर को धन्यवाद देते हुए मैं पस से नीचे उतर गया मैंने मुड़कर देखा तो कंड़क्टर अभी भी मेरी तरफ देख रहा था मानू जैसे उसे मेरी बड़ी चिंता हो रही थी बस निकल गई और उस सुनसान रास्ते में केला रह गया मैं बस के जाने के बाद वो रास्ता और भी सुनसान लगने लगा अन्थेरा काफी खना था और मेरे पास टॉर्च भी नहीं थी सो मैंने अपने मुबाइल की लाइट हॉन की और जंगल के रास्ते की और बढ़ गया मैं थोड़ी दूर चला था कि अचानक बारेश शुरू हो भी मैंने अपना जाता निकाला और मुबाइल की धुंदली सी रोशनी में आगे बढ़ने लगा लेकिन अचानक मेरे मुबाइल की टॉर्च बंद होने लगी मेरा मुबाइल स्विच्ट आफ हो गया रह रह कर मुझे कंड़क्टर की बातें याद आ रही थी मैं अपने आपको कोसने लगा काश मेंनो उसकी बात मालनी होती लेकिन हम मेरे पास कोई चारा नहीं था मैंने हिम्मत बांदी और आगे बढ़ने लगा तब ही किसी लड़की की आवाज मेरे कानों पर आई क्या आप गाव की तरफ जा रहे है वो लड़की बहुत ही सुन्दर थी उसके बाजू में एक बूढ़ा सा आद्मी हाथ में लाल्टेन लिवय खड़ा था मैंने उसकी आँखों में देखा और मैं एकदम सहम सागया उसकी आँखे मुझे बड़ी अजीव ढंग से खूर रही थी चलो बाबुजी साथ में चलते है बिना कुछ कहे मैं उनके साथ चलने लगा मुझे एक बाद बड़ी अजीव लगी इतनी बारिश हो रही थी लेकिन उनके पास चाता नहीं था उस बूढ़े आद्मी ने अपने पूरे बदन पर एक कंबल लपेट लिया था और वो लड़की तो बारिश में पूरी भीग चुकी थी मैंने उसकी तरफ देखा सच में वो बहुत ही सुन्दर थी जे आप चाहें तो मेरा चाता ले लिजे मैंने उस लड़की से घुजारिश की जी नहीं उसकी कोई जरूरत नहीं और इतना कहकर वो मेरे पास आई और मेरे साथ एक ही छाते में चलने लगी सच कही है तो मुझे ये रात बड़ी अच्छी लगी थी लेकिन जैसे ही छाता पकड़ने के लिए उसने मेरे हाँतों को चुआ मैं चौप क्या क्या हुआ उसने मुझसे पूछा जी जी वो आपके आपके वो आपके हाथ बहुत ही ठंडे थे लड़की मुस्कुराई जी हाँ वो आज बारिश बहुत जादा है ना शायद इसलिए उस खुबसूरत लड़की के साथ एक ही छाते में चलते हुए मैं रुबांचित हो रहा था आप गाउ नस्दीक आगया था मुझे दूर से घरों में जल्दे टिम टिमाते हुए दियों की रोशने रिज़रा रही थी मैं उस रास्ते से आगे पढ़ा लेकिन मैंने देखा कि वो लड़की और वो पुणा आत्मी एक तम से रुख गए क्या हुआ आप रुखे क्यों मैंने उसे पूछा आप गाउ में नहीं आने वाले जी हम गाउ नहीं आते हमारा लॉज है यहाँ पर कभी वक्त मिले तो आईएगा जरूर उस लड़की के हाँ तो मैं चाता देखे मैं आगे बढ़ा अचानक मुझे याद आया कि मैंने उस लड़की का नाम तो पूछा ही नहीं अपने आपको कोस्ता हुआ मैं पीछे मोडा और मेरे पाउं तले जैसे जमीन खिसा की गई वहाँ पे कोई भी नहीं था मैं आके भाड़ भाड़ कर देखने की कोशिश करने लगा अचानक फिर से बचली कड़की अब फिर जो मैंने देखा मैं आज तक उसे भुला नहीं पाया हूँ उनकी आखें उसमें तो जैसे जानी नहीं थी लेकिन फिर भी वो मुझे ही गूर रही थी चेरा सफेद मानो जैसे उनका खून ही सूप चुका हो वो मेरी तरब देखकर मुस्कुराई उसके सारे दाथ सड़ गए थे हमारा रौज है यहाँ पर तब ही वक मिले तो आईए ना ज़रोर मैं आपकी राहवे खूनी उसकी अवाज मानो किसी कब्र से आ रही हो इतनी भयानक थी मेरे हाथ पाउं कापने लगे मुझे उस कंड़क्टर की बताई हुई बात याद आ गई उसने मुझसे कहा था कि रास्ते में अगर कोई पुकारे तो रुकियेगा वक्त इतनी बारिश में भी मुझे पसीना आने लगा और फिर अपनी चान हतेली पर रक्कर मैं वहाँ से भाग निकला पता नहीं मैं कितनी देर भाग रहा था गाओं में पहुशते ही मैं बिहोश होके गिर गया उसके बाद क्या हुआ मुझे नहीं पता लेकिन दो दिन बाद मुझे होश आया थम मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि पिछले दो दिन से मुझे तेज बुखा था और मैं अपनी पिहोशी में अजीब अजीब बातें बढ़ बढ़ा रहा था मैंने अपने दोस्त को उस रात क्या हुआ वो सब बात बताई जिसे सुनकर मेरा दोस्त भी खबरा गया उसने मुझसे उस गाउ में खटी हुई एक हकिकत बताई जिससे सुनकर मेरे रोंग टेखड़े हो गए वो कहानी कुछ इस प्रकार थी उसी काओं में एक लॉज था जिसे एक बुढ़ा आदमी और उसकी नाधिन दोनों मिलकर चलाये करते थे कुछ साल पहले शहर से कोई लड़का उन दोनों के लॉज पर रहने के लिए आया था वो दोनों इक दूसरे से प्यार करने लगे लड़के ने लड़की से शादी का वादा किया और फिर वो रशहर चला गया वो लड़की उसकी लॉटनी की इंतजार की रहा देखने लगी मगर वो लड़का लोट कर कभी नहीं आया गाउं के लोग अब उस लड़की का मजाक उड़ाने लगी उसे तंग करने लगी उनका अलाज बंध हो गया वो बुढ़ा आदमी और लड़की तोनों यह अब अकेले बढ़ गए लड़की का हाल तो बहुत ही बुरा था वो अब पागलों जैसे बरताव करने लगी थी उस पूरे से अपनी नातिन का यह हाल परदाश नहीं हुआ एक रात को दोनों चंगल की तरफ निकल पड़े और एक पेड से लिटक कर उन दोनों ने आत्मात्या कर ली उस तुफानी रात में मैं जिस लड़की और उस सुपूरे आत्मी से मिला ये वही लोग थे आज भी जब मुझे वो तुफानी रात याद आती है तो मैं जहन से नहीं सूपा था अब आप ही बताईए उस रात जो भी मैंने देखा या फिर महसूस किया वो सच था या फिर मेरा भ्रम हाँ आपको क्या लगता है क्या भूत प्रेथ सच में होते हैं मैं वो रात कभी नहीं बूल सकता जिस पीजा शॉप में मैं काम करता हूँ वहाँ पे मेरी शिफ्ट खतम हो चुकी थी मैं रेडी हो रहता घर जाने को तब ही वो फोन बजा उस रात काउंटर पे मैं ही अकेला काम कर रहा था तो मैंने ही फोन रिसीव किया लेकिन कोई बात ही नहीं कर रहा था इसलिए मैंने फोन रख दिया कुछ एक मिनिट बात फिर से वो फोन रिंग हुआ मैंने फोन रिसीव किया तबी भी साइलेंस ही था मैं फोन फिर से रखने ही वाला था तब मैंने एक कोल्ड और वीक साउंड सुनी फोन से वो आवाज किसी ओल्डर वोमन की थी उसने कहा उसे रेगुलर चिकन पिज़ा चाहिए मैं फोन पे तो शांत रहा लेकिन अंदर से तो मैं उस बुड़ी औरत को गालिया दे रहा था मैं अपनी शिफ्ट खतम करके घर जाने ही वाला था तब ही उसका फोन आया था मैंने अपने बॉस को कहा कि कोई तो पीजा डिलिवरी ओर्डर कर रहा है मेरे बॉस ने कहा मुझे वो पीजा डिलिवर करना होगा पहले तो मैं बहुत अपसेट हुआ लेकिन मैंने सोचा कि मुझे इसका टिप भी मिलेगा और बुडे लोग बहुत ही जादा अच्छी टिप देते है मैंने अड्रेस नोट डाउन किया और मैंने उसे कहा कि मैं वहाँ पे जल्दी आ जाओंगा लेकिन उसने पहले से ही फोन कट कर दिया था वो काफी स्ट्रेंज था और रूड था मेरे बॉस ने मुझे डिलिवरी के बाद घर जाने को कहा क्योंकि वापस आने तक तो पीजा शॉप बंद हो चुका होगा तो कुछ 11 बजने से थोड़ी देर पहले ही मैं अपने गाड़ी में बैटा और पीजा डिलिवरी करने के लिए निकल गया दिये हुए घर का एड्रेस काफी शांट जगा पे था जीपेस के मदद से मैं एड्रेस लोकेशन पे पहुचा वो काफी शांट और वन फ्लोर का घर था मैंने फिजा उटाया और घर की तरफ चल पड़ा वो घर की सबी लाइटे बन थी मैंने बेल रिंग की इसी होप में की दिया हुआ एड्रेस गलत नहो लेकिन रिंग को किसी ने एंसर नहीं किया मैंने फिर से डोर बेल रिंग की लेकिन अभी भी किसी ने एंसर नहीं दिया था मैं अभी वहाँ से निकलने ही वाला था तब ही मैंने अपना सर राइट साइड में गुमाया और मैंने देखा कि वहाँ पे खिड़की पे कोई खड़ा है मैं पहले तो काफी डर गया फिर पीछे हुआ फिर उसके बाद मैं eventually उस खिड़की के पास गया उस इंसान को देखने वो एक बुड़ी औरत थी mid 70s में वो एक blank expression के साथ मेरी तरफ stare कर रही थी windows के थू मैंने चिलाया कि उसका pizza मेरे पास है लेकिन उसने कुछ respond ही नहीं किया इसलिए मैंने और भी चिला के कहा तब ही उसकी face पे एक बड़ी सी smile आई वो smile कोई genuine smile नहीं थी वो काफी creepy और डरावनी smile थी मुझे आज भी उसकी smile और वो expressions याद है मैंने decide कि मुझे वहाँ से निकल जाना चाहिए तो मैं वहाँ से निकल गया और अपने कार में जाके बैटा pizza को मैंने passenger seat पे रखा मुझे लगा कि मुझे ये सब अपने boss को inform करना चाहिए मैंने मेरे boss को text किया और मैंने कार चलू कर दी बस एक बार मैंने right side में अपनी नजर डाली मैंने देखा कि वो औरत passenger seat के window में मुझे अभी भी देख रही है वो ही same smile और expression के साथ मुझे stare किये जा रही है ये देखते ही मैंने वहाँ से अपनी कार बड़ी तेजी से भगाई और मैंने पीचे मुड़के भी नहीं देखा इसके बाद मेरे boss ने मुझे कभी late night डिल देख रही है